नमस्कार, K Haryana के डेली मंडी भाव बुलेटिन में आप सभी दर्शकों का, दोस्तों का स्वागत है। तो चलिए हम बात करते हैं आज जो है वो सिरसा मंडी के क्या कुछ भाव रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं नरमा की फसल की, क्योंकि नरमा की फसल लगातार दस हज़ार के आंकड़े को क्रॉस किए हुए है। तो क्या आज भी नरमा की फसल का जो भाव है वो दस हज़ार से ऊपर रहा है या फिर नीचे रहा है, तो आपको बता देते हैं। सबसे पहले नरमा की फसल की अगर बात करें तो दस हज़ार का आंकड़ा क्रॉस किए हुए लगातार बरकरार रखे हुए है, यानी कि बढ़त दस हज़ार से प्लस बनाए हुए हैं। आज की अगर बात करें पाँच फरवरी को दस हज़ार एक सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से नरमा की फसल जो है वो बिकी है। उसके बाद कपास की अगर बात करें तो आठ हज़ार इकतीस रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से रहा है। और सरसों के भाव की अगर बात करें तो सात हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से रहा है। ग्वार की अगर बात करें तो पाँच हज़ार आठ सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल। तो धान की जो चौदह सौ एक वेराइटी है उसका भाव जो है वो छत्तीस सौ अट्ठाईस रुपये प्रति क्विंटल रहा है। पी बी वन की अगर बात करें तो तैंतीस सौ बावन रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से देखने को मिला है। इसके साथ ही अगर बात करें तो चार फरवरी को और पाँच फरवरी की अगर तुलना की जाए तो चार फरवरी को नरमे की फसल के भाव जो है वो दस हज़ार एक सौ रुपये प्रति क्विंटल थे, तो पाँच फरवरी को इक्यावन रुपये की बढ़त के साथ दस हज़ार एक सौ इक्यावन रुपये प्रति क्विंटल रहा है। और कपास की अगर बात करें तो चार फरवरी को आठ हज़ार ग्यारह रुपये प्रति क्विंटल थी, तो बीस रुपये की बढ़त के साथ पाँच फरवरी को आठ हज़ार इकतीस रुपये प्रति क्विंटल रहा है। सरसों की अगर बात करें तो चार फरवरी को सात हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपये रही थी, तो पाँच फरवरी को तीन सौ दो सौ पचास रुपये के लगभग जो है वो गिरावट हमें देखने को मिली है, तो सात हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से रहा है। ग्वार की अगर बात करें तो चार फरवरी को पाँच हज़ार नौ सौ रुपये प्रति क्विंटल ग्वार की फसल का भाव रहा था, तो पाँच फरवरी को पचास रुपये की गिरावट के साथ पाँच हज़ार आठ सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से रहा है। और धान की वैरायटी चौदह सौ एक की बात करें तो छत्तीस सौ तेईस रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से चार फरवरी को हमें देखने को भाव मिला था, तो उसके बाद आज अगर बात करें तो पाँच रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बढ़ोतरी जो है वो धान की चौदह सौ एक वैरायटी में देखने को मिली है। पाँच फरवरी को छत्तीस सौ अट्ठाईस रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से रहा है। अब अगर पी बी वन की बात करें तो चार फरवरी को बत्तीस सौ नब्बे रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से भाव रहा था, तो आज जो है पाँच फरवरी को अगर बात करें तो तैंतीस सौ बावन रुपये यानी कि बासठ रुपये प्रति क्विंटल के हिसाब से बढ़ोतरी जो है वो हमें देखने को मिली है। तो आप इस बुलेटिन को लेकर के क्या कुछ कहना चाहते हैं? आपके हिसाब से नरमा की फसल के भाव, क्योंकि नरमा अभी पूरे चरम पे है, शीर्ष पे है, सभी की निगाहें नरमा की फसल पे हैं, तो आपके हिसाब से नरमा की फसल के भाव क्या कुछ रह सकते हैं, क्या कुछ जा सकते हैं, कहाँ तक का आंकड़ा छू सकती है नरमा की फसल? कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।